नमस्कार फ्रेंड्स EPS 95 पेंशनों के लिए बहुत ही बड़ी खुशकबरी आ रही है फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स अफडेट की तरह बढ़ने से पहले आप से एक छोटी स्रीक्रेस्ट है यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो दोश्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लिए जीगा तो फ्रेंड्स आप सभी को बता दें कि EPS 95 पेंशन अब होगी डबल फाइनेंस मिनिस्ट्री EPS को मिलकर बनाएंगी नया प्रस्ताव जियाँ फ्रेंड्स EPS को सदेश्यों के लिए बहुत अच्छी ख़बर है लेबर मिनिस्ट्री ने EPS के 6 करोड से ज़्यादा सदेश्यों की मिनिमम् पेंशन को रिवाइज करने पर विचार सुरू कर दिया है जियाँ फ्रेंड्स बिलकुल अपने हालां की अब इसका जिम्मा Finance Ministry को पपा गया है शुत्रों ने बाताया कि Finance Ministry मिनिमम् पेंशन बढ़ाने के साथ यूनिवरसल पेंशन सुरू करने का प्रस्ताव करेगी इसके बाद इसी EPS को बिज़ा जाएगा जो इस पर अंतिम फैसला लेगा अभी मिनिमम पैंसन एक हजार रुपए हैं जिसे दो हजार रुपए किये जाने की EPFO स्देशी डिमांड कर रहे हैं जियां फ्रेंट्स आपको बता दें की बुद्वार को ही EPFO की करमचारी पैंसन योजना EPS कत्यात आने वाले पैंसन भोगयोंने मास्तिक पैंसन बढ़ा कर नियुनतम 7500 रुपए करने समेत अन्य मांगों को लेकर प्रदान मंतरी नरंदर मोदिस्टी मुलाकात देए जियां फ्रेंट्स आपको बता दें की EPS 95 पर रस्ट संगर समिती एनसी के अध्यक्स कमांडर असोक राउत ने एक बयान में कहा कि प्रदान मंतरी मोदि ने उनकी मांगों को गोर्षे सुना और उन पर समुचित कारवाई का आस्वासन दिया जियां फ्रेंट्स पैंशन भोगी मूल पैंशन 7500 रुपे मासिक के साथ महेंगाई बता और पैंशन भोगियों के पत्ती या पत्नी को मुत्त स्विधाय देने और EPS 95 की दायरे में नहीं आने वाले रेटाइर क्रमचारियों को भी मिनिमुम 5000 रुपे मासिक पैंशन देने की मांग कर रहे हैं जियां फ्रेंट्स कमांडर असोग जी रावद ने दावा क्या हैं कि करमचारियों के EPS मद में 30 साल की नौपरी में 20-20 लाग रुपे तक जमा होने के बावजूद अधिक्तम मासिक पैंशन 2005 रुपे तक ही मिल रही हैं इससे करमचारियों और उनके पर काम कर रहे हैं लोगों को पैंशन देने की यूजना प्रजान मंत्री स्रम योगी मांदन यूजना में 30 साल का व्यक्ती 100 रुपे यानि की का योगदान देकर 60 साल सी 3000 रुपे तक मासिक पैंशन ले सकता हैं जियां फ्रेंट्स EPS के 95 के त्यात आने वाली सभी करमचारियों की मूल वेतन 15,000 रुपे की सीमा का 12% हिस्सा बविशी मिरी में जाता हैं आपको बाता दें कि वहीं न्योकता के 12% में से 8.33% करमचारी पैंशन यूजना में जाता हैं इसके अलावा पैंशन कोस में सरकार भी 1.16% का योगदान करती हैं तो फिर इतना फंट होते हुए भी EPS 95 पैंशनरों को बड़ी हुई पैंशन क्यों नहीं मिल रही हैं ये भी सोचने होगे बात हैं तो EPS 95 पैंशनरों को उनका हक्त 7,500 प्लस लिए प्लस मिनिमूम पैंशन मिलने ही चाहिए